15 जून 2023 को सूर्य शुक्र की स्वामित्व वाली वृषभ राशि से निकलकर बुध की स्वामित्व वाली मिथुन राशि में प्रवेश करने वाले हैं। 15 जून को होने वाला यह गोचर शाम को छह बजकर सात मिनट पर होगा। इस गोचर के हमारे 12 राशियों पर किस प्रकार के प्रभाव पड़ेंगे, इन 12 राशियों में से हम आज की वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं प्रथम की छह राशियों के बारे में, जिसमें मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, इन छह राशियों के बारे में हम आज की वीडियो में चर्चा करेंगे। बाकी बची हुई छह राशियों के बारे में हम कल की वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें और जो नए व्यूअर्स चैनल पर हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सर्वप्रथम बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि के लिए सूर्य पंचम भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में छोटे भाई बहन पराक्रम और संचार के तृतीय भाव पर Surya Gochar करने वाले हैं। सूर्य का यह गोचर आपके लिए यात्राओं के योग बनाने जा रहा है। आप इस दौरान छोटी दूरी की कई यात्राएं कर पाएंगे। यह गोचर काल आपके पराक्रम में वृद्धि लेकर आएगा। शासन प्रशासन का भी इस समय अवधि में आपको सहयोग मिलने वाला है। आपके कार्यों में उनका समर्थन मिलेगा। प्रशासनिक और नेतृत्व करने की क्षमता में भी आपके वृद्धि देखने को मिलेगा। आर्थिक मोर्चे पर भी यह गोचर आपके लिए उन्नतिदायक रहेगा। भाई बहनों के साथ तालमेल बैठाने के लिए आपको जरूर कुछ प्रयास करने होंगे। किसी भी प्रकार की आपसी खींचातानी से इस समय अवधि में बचकर रहें। आप किसी प्रतियोगिता में भाग लेकर अपनी प्रतिभा को इस समय अवधि में दिखा सकते हैं। आपको संचार तंत्र के माध्यमों से भी इस समय अवधि में लाभ की प्राप्ति हो सकती है। सोशल मीडिया और संचार तंत्र का प्रयोग आपके लिए इस समय अवधि में लाभदायक सिद्ध होगा। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए ओम सूर्याय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए सूर्य माता और शुक्र के चतुर्थ भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में वाणी, कुटुंब और संचित धन के द्वितीय भाव पर Surya Gochar करेंगे। यह गोचर आपके लिए मध्यम रूप से फलदायी साबित होगा। आपको इस समय अवधि में वाणी में बहुत अधिक संयम रखना होगा, क्योंकि आपकी वाणी की कटुता इस समय अवधि में बढ़ने वाली है। हो सकता है आप अहम से भी ग्रसित रहें, जिससे आपके आसपास के लोग आपसे परेशान हो सकते हैं, क्योंकि आपके बात करने का तरीका उन्हें पसंद नहीं होगा। इस गोचर का आपके पारिवारिक जीवन में भी नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। हालांकि आपके परिवार का सामाजिक स्तर इस गोचर की अवधि में जरूर ऊंचा होगा। आप अपने उपलब्ध संसाधनों का भली प्रकार प्रयोग कर पाएंगे। आपके लिए सूर्यदेव सरकार से धन प्राप्ति के भी योग बनाने जा रहे हैं। किसी प्रॉपर्टी की खरीद में भी आपको सफलता मिल सकती है। सूर्यदेव आपके लिए अचानक धन प्राप्ति के योग बनाने जा रहे हैं।
इस गोचर काल को शुभ करने के लिए नित्य आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए सूर्य तृतीय भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में सूर्य आपके लग्न भाव पर गोचर करने वाले हैं, जिसे आत्मा और शरीर का भाव माना जाता है। यह गोचर आपके अंदर उग्रता को बढ़ाने वाला होगा। इस दौरान आपको अपने अंदर अहम की भावना पर नियंत्रण रखना आवश्यक होगा, अन्यथा आपके बने बनाए काम बिगड़ सकते हैं। आप इस दौरान बिना वजह भी लोगों पर आक्रामक हो जाएंगे। आसपास के लोगों के बीच खुद को श्रेष्ठ साबित करने का प्रयास करेंगे। हालांकि आप अपने प्रयासों से अपनी उन्नति के लिए कुछ ऐसे कार्य करेंगे जिसमें आपको निश्चित ही इस दौरान सफलता प्राप्त होगी और वह आपको लाभ भी देगा। कार्य क्षेत्र में आपको अपने सहकर्मियों को एक टीम की तरह रखने में लाभ की प्राप्ति होगी। हालांकि इस समय अवधि में आपको अपने सहकर्मियों से कुछ परेशानी उठानी पड़ सकती है। वैवाहिक जीवन में भी आपको अहम की भावना को दूर रखना है, अन्यथा आपके बीच विवाद बढ़ सकते हैं। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए सूर्य द्वितीय भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में व्यय और हानि के बारहवें भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। यह गोचर विदेश से जुड़े हुए जातकों को लाभ देने वाला होगा। विदेशी माध्यमों से धन लाभ के योग बनने जा रहे हैं। जो जातक विदेश जाने के लिए काफी लंबे समय से प्रयास कर रहा था, उसे भी इस समय अवधि में सफलता प्राप्त हो सकती है। साथ ही सूर्य का यह गोचर आपके जीवन में खर्चों में इस समय अवधि में बेतहाशा वृद्धि लेकर आएगा, जो आपकी परेशानियों को बढ़ाने का कार्य करेगा। इसलिए आपको धन का इस्तेमाल सही स्थानों पर करना है। इस समय अवधि में शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट या सट्टा बाजार में किसी भी प्रकार का निवेश ना करें, उसमें आपको हानि हो सकती है। हालांकि कुछ क्षेत्रों में निवेश करना आपके लिए लाभदायक जरूर साबित होगा, जैसे कि विदेश से जुड़े हुए किसी भी कार्य में। यह गोचर स्वास्थ्य समस्याओं पर अधिक धन खर्च करवाने वाला है। इस समय अवधि में तेज बुखार, सिर में दर्द, आंखों में जलन जैसी समस्याएं आपको हो सकती हैं। सूर्य के इस गोचर की अवधि में कोई भी बड़ा फैसला लेने से बचें। आपके अपने लोग भी आपसे विश्वासघात कर सकते हैं, इसलिए किसी पर पूर्ण रूप से भरोसा न करें। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए रविवार के दिन लाल वस्त्र का दान करें। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए सूर्य लग्न भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में आय और लाभ के एकादश भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। सूर्य का यह गोचर कई मामलों में आपके लिए लाभदायक सिद्ध होने वाला है। इस समय अवधि में आपको सफलताएं मिलनी शुरू हो जाएंगी। आपकी कई प्रकार की इच्छाएं भी पूर्ण होंगी। इस गोचर की वजह से आप जिस भी कार्य को करेंगे उसमें आपको जरूर प्रशंसा प्राप्त होगी। यह गोचर काल आपको लोकप्रियता दिलाने वाला है। लोगों के बीच आपको आगे रखेगा। रसूखदार लोगों के साथ आपके मेलजोल बढ़ेंगे। हालांकि प्रेम संबंधों में जरूर उतार चढ़ाव इस समय अवधि में देखने को मिलेंगे।
अगर आप अविवाहित हैं तो आपके जीवन में किसी साथी की दस्तक हो सकती है। सामाजिक तौर पर यह आपके परिवार को उन्नति दिलाने वाला गोचर होगा। आप धन प्राप्ति के लिए कई प्रयास करेंगे और उसमें सफल भी होंगे। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए रविवार के दिन गुड़ का दान जरूर करें। बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए सूर्य बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में कर्म के दसम भाव पर सूर्य गोचर करने वाले। यह गोचर आपको कार्य क्षेत्र में उन्नति दिलाने का कार्य करेगा, क्योंकि सूर्य दसम भाव पर दिग्बली अवस्था में विराजमान होंगे। यह गोचर आपको करियर में ऊंचाइयों पर लेकर जा सकता है। खास तौर पर विदेश से जुड़े हुए जातकों को ज्यादा लाभ इस समय अवधि में प्राप्त होगा। इस समय अवधि के दौरान आपको किसी पुरस्कार से भी नवाजा जा सकता है। व्यवसाय में भी अच्छी उन्नति के योग बनने जा रहे हैं। विदेशी संपर्कों से भी कार्य क्षेत्र में आपको लाभ की प्राप्ति हो सकती है। हो सकता है कार्य के सिलसिले में आप इस समय अवधि में विदेश भी जाएं। हालांकि पारिवारिक जीवन में आपको जरूर थोड़ी उपेक्षा मिल सकती है। इसको दूर करने की आपको कोशिश करनी चाहिए। इस गोचर काल की अवधि में आपको कोई नए कार्य भी सौंपे जा सकते हैं और यही नई जिम्मेदारियां आपको आगे बढ़ने का मौका देंगी। आपकी कार्य कुशलता में भी वृद्धि देखने को मिलेगी। आपके मित्रों की संख्या में बढ़ोतरी होगी। हालांकि आपको इस दौरान अति आत्मविश्वासी होने से बचना है। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए प्रतिदिन सूर्य के बीज मंत्रों का नित्य 108 बार जाप करें। तो यह था सूर्य का मिथुन राशि में होने वाला गोचर, जिससे हमारी प्रथम की छह राशियां इस प्रकार प्रभावित होने वाली हैं। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।